नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। वीडियो के अंदर दोस्तों हम बात करेंगे T20 blast के मैच नंबर 32 की, जो कि Leicestershire और Derbyshire के बीच में खेला जाएगा, जिसकी पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा। कौन सा खिलाड़ी स्मॉल लीग में रखना है, किस पर आप ग्रैंड लीग के लिए रिस्क ले सकते हो, सारी बातें वीडियो के अंदर क्लियर हो जाएंगी, जिससे आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों के बेहतर कॉम्बिनेशन तैयार कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देख लेना, जिससे आप एक अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार कर पाए। और दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट है, जो हमारी फाइनल टीम है, वो आपको हम Telegram पे प्रोवाइड कराते हैं, क्योंकि टॉस के बाद टीम में अगर कोई चेंज होगा तो वो आपको मैं Telegram पर ही बता पाऊंगा। और इसके अलावा भी दोस्तों दो तीन मैचेस और होते हैं जो कि बढ़िया रहते हैं, लेकिन सभी की वीडियो आना पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए भी दोस्तों आप लोग Telegram पे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि बाकी बचे हुए मैचेस का अपडेट भी मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कर देता हूं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आपको जो ये क्यूआर कोड दिख रहा है आप इसको स्कैन करके भी हमें Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वेन्यू के बारे में। मैच होगा ग्रेस रोड में। अब दोस्तों अगर वेन्यू की बात करते हैं दोस्तों, पिछला ही मैच हमने देखा था, बहुत छोटे से ग्राउंड है, स्कूल ग्राउंड जैसे आप ग्राउंड कह सकते हैं, मतलब 238 बन रहा है और दूसरी टीम भी 200 आसानी से क्रॉस कर रही है। और दोस्तों छक्के तो ऐसे लग रहे हैं जैसे चौके लग रहे हो। तो दोस्तों कुल मिलाकर अच्छे बैटिंग विकेट हमें यहाँ पर देखने मिल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ड्रॉप एंड डाउन विकेट होता है। अब ड्रॉप एंड डाउन विकेट क्या है, विकेट कहीं और तैयार करके यहाँ पे लाके सेट कर दिया, जो कि फुली बैटिंग विकेट होता है, या आप कह सकते हैं कि सीमेंट वाला विकेट है। अब इस मैदान पर टोटल बावन मैचेस खेले गए हैं, जिनमें से 23 बार पहले और 28 बार चेस करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। एवरेज स्कोर यहां का लगभग 170 के आसपास आपको देखने मिल जाएगा। आप स्कोरिंग पैटर्न पर भी देखेंगे तो एक से एक सौ नब्बे से ऊपर का स्कोर 11 बार बना है और 150 से लेकर 170 के बीच का जो स्कोर है वो 15 बार इस मैदान पर पहले बन चुका है। लेकिन इस सीजन में क्या हुआ है पहले हम वो भी देख लेते हैं, और इसके पहले क्या हुआ था इस पे भी हम नजर डाल देंगे। तो आखिरी मैच में एक सौ छियासठ बना और 2022 में जो मैचेस खेले गए थे वहां पे 211, 116 और 214 के स्कोर हमने देखे थे। दोस्तों ये 2022 के मैचेस हैं और ये 2023 का मैच है। अब लास्ट मैच में एन वेल्च ने 30 का स्कोर किया था, ओपन करने आए सैम हैन दोस्तों नंबर 3 पर बैटिंग कर रहे थे, इन्होंने पैंसठ का स्कोर किया। यहाँ पे एकरमैन ने दोस्तों 72 का स्कोर किया था, ये नंबर 4 पर बैटिंग कर रहे थे। एडम लेथ ओपन करने आए थे, इन्होंने तिरसठ किया। यहाँ पे आप देख रहे हैं क्रिस लेन ओपन करने आए थे, इन्होंने 68 किया। तो यहाँ पे आप देखेंगे फिर से वेल्च ने 41 का स्कोर किया था और ये ओपन करने आए थे। अब दोस्तों पहली पारी में अगर आप देखोगे तो कोई कंसिस्टेंसी आपको नजर नहीं आ रही है।
एक बार चार नंबर के बल्लेबाज ने, एक बार चार नंबर के बल्लेबाज ने, तो यहाँ पे नंबर छह के बल्लेबाज ने स्कोर किया, तो यहाँ पे ओपनर ने स्कोर किया। लेकिन अगर आप सेकंड इनिंग में देख रहे हैं तो सेकंड इनिंग में क्या देखने मिला है, नंबर तीन यहाँ पे था, बाकी बचे हुए इन तीन मैचेस में आपको ये देखने मिल जाएगा कि ओपनर जो है वो आपको बढ़िया स्कोर करके दे रहा है। और यही रीजन है कि सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने ज्यादा मैचेस को विन किया है, क्योंकि अगर ऊपर से ही स्कोर मिल जाएगा तो स्वाभाविक सी बात है कि जीतने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब विकेट निकालने वाले गेंदबाज कौन से हैं? फास्ट बॉलर्स को यहाँ चार विकेट मिले थे पिछले मैच में और आठ विकेट मिले थे स्पिनर्स के खाते में। मतलब इस विकेट पर आप स्पिनर्स को टीम में जगह दे सकते हैं। आप यहाँ पर भी देखिएगा सात विकेट स्पिनर्स के खाते में है और यहाँ पे भी सात विकेट स्पिनर्स ने निकाले थे। मतलब ये वो विकेट है जहां पर स्पिनर्स को टीम में रखा जा सकता है। नॉर्मली दोस्तों जब विदेश में मैचेस होते हैं तो वहां पे स्पिनर्स को टीम में रखना ज्यादा अच्छी चॉइस नहीं होती है। अब हम बात करते हैं जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई तो किन किन टीम ने कैसा परफॉर्मेंस किया। तो दोनों टीमों ने टोटल मैचेस खेले हैं तैंतीस, जिसमें से Leicestershire ने उन्नीस और Derbyshire ने चौदह मैचेस को विन किया है। अब यहाँ जो आखिरी मैच खेला गया था इन दोनों इन दोनों टीमों के बीच में, उसमें Leicestershire ने एक सौ इक्यासी का स्कोर किया था और Derbyshire ने बड़ी आसानी से चेस किया। इसमें रदरफोर्ड का स्कोर था जो कि अभी टीम में नहीं है। लिली ने सड़सठ का स्कोर किया था, तो दूसरी तरफ मसूद थे जिन्होंने तिहत्तर किया, अभी टीम में नहीं है। लुइस रीस ने उनतीस का स्कोर किया, ब्रूक गस्ट ने उनतीस किया था, हेडन केयर के दो विकेट थे और स्क्रीम शॉ ने निकाले थे दो विकेट। तो यहां पर आप देखेंगे मसूद का फिर से पचास था और ड्यूप्लॉय ने अड़तीस किया था, हेडन केयर के दो विकेट और मैकरेनन ने भी दो विकेट निकाले थे। तो दूसरी तरफ Leicestershire मात्र नवासी रनों पर ऑल आउट हो गई। तो दोस्तों देखा जाए तो Derbyshire का जो पलड़ा है बहुत हद तक भारी हमें देखने मिल सकता है इस मैच के अंदर, क्योंकि आप यहां पर देखेंगे पिछले जो दो मैचेस है वो Derbyshire ने बड़े आसानी से विन किए हैं। हालांकि ओवरऑल में अगर आप देखेंगे तो Leicestershire ने ज्यादा मैचेस को विन किया है। दोस्तों आपको ये दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन देखने मिलती है। अब अगर इन टीमों में कोई भी बदलाव होता है तो उसका जो अपडेट है वो मैं आपको Telegram पे दे दूंगा। हाल फिलहाल में दोस्तों अगर हम गेंदबाजी के ऑप्शन देखें तो इस टीम के पास में एक, दो, तीन और इसके अलावा चार, दोस्तों टोटल सात बॉलिंग ऑप्शन है। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं Derbyshire की, तो Derbyshire के पास में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह बॉलिंग ऑप्शन इनके पास में है। तो लगभग लगभग देखा जाए आप जिस गेंदबाज को अपनी टीम में रखेंगे ऑलमोस्ट वो अपने ओवर्स कंप्लीट कर लेगा। अब अगर हम बात करते हैं Leicestershire और Derbyshire के पावर प्ले और डेथ ओवर के गेंदबाजों के बारे में, तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहां से तो नसीम शाह आपको स्टार्टिंग के दो ओवर करते हुए दिखते हैं। वियान मुल्दर दोस्तों ये आपको दो से लेकर तीन ओवर पावर प्ले में करते हुए नजर आ जाएंगे। और इसके अलावा वियान, विल डेविस ने दोस्तों पांचवा ओवर किया था। वियान मुल्दर एक ओवर यहां पे डेथ में किया, बीसवां ही डाला सीधे पावर प्ले में तीन सीधे फिर डेथ में आए। इसके बाद दोस्तों विल डेविस उन्नीस, नसीम शाह आपको दो ओवर करते हुए दिखेंगे और रेहान अहमद ने जो कि स्पिनर है उन्होंने एक ओवर डेथ ओवर में डाला था। अब Derbyshire की बात करें तो दोस्तों मार्क what है, ये।
नजर आए थे पिछले मैच में। जमान खान और जैक चैपल दोस्तों ये दो दो ओवर कर देते हैं और जॉर्ज स्क्रीम शो इन्होंने दोस्तों एक ओवर पावर प्ले में किया, एक डेथ में किया था। जमान खान, जैक चैपल और लुइस रीस दोस्तों ये आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। अब अगर हम दोनों टीमों की चर्चा कर लेते हैं, किस टीम का रिकॉर्ड कैसा है जिससे आप एक सही प्लेयर का सिलेक्शन कर सको। तो दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट करके बता देना कि वीडियो कैसा लग रहा है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें Leicestershire की, तो वेन्यू रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ, जिस मैदान पर यह मैच हो रहा है इस मैदान पे इन खिलाड़ियों ने पहले कैसा परफॉर्मेंस किया है। तो आप यहाँ पर देखेंगे निक की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने छह पारियों में एक सौ तिरानवे रनों का स्कोर किया है। हालांकि इनके खाते में 50 नहीं है, 46 इनका हाईएस्ट स्कोर है। इसके बाद दोस्तों अगला नाम है सोल का, जिन्होंने एक में 17 किया है। ऋषि पटेल ने 15 पारी में 17 का एवरेज और 40 इनका हाईएस्ट स्कोर है। अब शुरुआत होती है दोस्तों कुछ ऐसे खिलाड़ियों की जो कि अंतर्राष्ट्रीय खेलते हैं या फिर अलग अलग कंट्रीज में जाके लीग को खेलते हैं, जैसे कॉरिन एकरमैन जिनका 34 का एवरेज और 6 बार 50 है। इससे आपको समझ आता है कि दोस्तों जो ऐसे खिलाड़ी जो अलग अलग कंट्रीज में टी ट्वेंटी खेल रहे हैं उनका रिकॉर्ड आपको बेहतर ही मिलेगा। अब इसके बाद दोस्तों वियान मुल्दर है जिन्होंने 4 में 52 किया है। एरोन लिली ने 27 में किया है 25 का एवरेज, इनके खाते में 250 है, 250 27 पारी में, तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो 14 पारी के बाद में एक 50 बना देते हैं। फिर दोस्तों हैरी जिन्होंने 11 पारी में 24 की एवरेज के साथ में दो बार 50 किया है, ये इस टीम के विकेट कीपर है। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ गेंदबाजी सेक्शन में, तो कॉलिन एकरमैन ने 23 पारी में 19 विकेट निकाले हैं, इनका हाईएस्ट दोस्तों पूरे 7 विकेट का है। इसके बाद दोस्तों वियान मुल्दर 5 पारी में 3 विकेट हैं। दोस्तों मैं आपसे कह रहा था कि यहाँ पर स्पिनर्स को विकेट मिल जाते हैं, तो इसका एक प्रूफ आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि कॉलिन एकरमैन जो कि ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करते हैं उन्होंने 7 विकेट निकाले हैं। फिर दोस्तों रियान अहमद जो कि 8 पारी में 6 विकेट निकाल चुके हैं। पाकिस्तान ने 37 पारी में 41 विकेट निकाले हैं। नसीम शाह के पास में 1 में 0 है और विल डेविस ने 10 पारी में 8 विकेट इस मैदान पर पहले निकाले हुए हैं। अब जरा हम दोस्तों यहाँ से बात करते हैं कि किन किन खिलाड़ियों का परफॉर्मेंस कैसा है और किस पर हम रिस्क ले सकते हैं। तो सबसे पहला नाम है दोस्तों यहाँ से निक का, जिन्होंने पिछले दो मैचेस में 37 और 30 रनों का स्कोर किया है। डर्बीशायर के सामने पहले 32 रन ये कर चुके हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में, मतलब जो इन्होंने पूरे टी ट्वेंटी क्रिकेट खेले हैं उसमें 29 का एवरेज और 46 इनका हाईएस्ट स्कोर है। एवरेज काफी बढ़िया है, तो आप कम से कम ज्यादा नहीं तो इनसे 25 प्लस का स्कोर आराम से देख जाएंगे, तो ऑलमोस्ट ड्रीम टीम में जगह बनाने लायक काम हो सकता है। इनको दिक्कत है दोस्तों ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी से, जिसके सामने इनका 15 का एवरेज है और लेग ब्रेक के सामने इनका है एवरेज 13 का। तो यहां पर आपको दो गेंदबाज मिलते हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। एक है दोस्तों मार्क वॉट जो कि पावर प्ले में पहला ओवर भी करते हैं। इसके बाद मैटी मार्किनन जो कि लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हैं, हालांकि ये आपको पावर प्ले में नहीं मिलेंगे। तो चांसेस मार्क what के बढ़िया हैं कि ये विकेट निकाल दें यहाँ पावर प्ले में। हालांकि दोस्तों इनको अभी तक 3 मैचेस में एक भी विकेट नहीं मिला है।
इसके बाद दोस्तों अगला नाम है सॉल, जिन्होंने तीनों मैचेस में कुछ खास नहीं किया। इनका रिकॉर्ड भी आप देखोगे तो 14 और 11 का एवरेज आपको मिलता है, जो कि कुछ खास नहीं है। अब ये खिलाड़ी आपको 10 में से या 15 मैचेस में एक मैच में शतक भी बना के दे देगा या फिर 70-80 भी कर देगा, क्योंकि मौका पूरा मिलता है। अब आपको बस करना इतना है कि एक टीम में ग्रैंड लीग की एक टीम में रख के या तो कैप्टन बना लेना या वाइस कैप्टन बना लेना, बाकी टीमों में रखने की कोई जरूरत नहीं है। अब लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने इनका है 5 का एवरेज और ऑफ ब्रेक के सामने इनका दोस्तों 2 का एवरेज आपको मिलता है। क्योंकि लेफ्ट हैंड बैट्समैन है तो नॉर्मली जो ऑफ ब्रेक से हमें परेशानी देखने मिलती है वही है। इसके बाद दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पे लुइस रीस मिलते हैं जो कि लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजी करते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों ऋषि पटेल, लास्ट दो मैचेस बढ़िया गए, चार पारी में बयालीस रन 10 का एवरेज। डर्बीशायर के सामने रिकॉर्ड उतना बढ़िया नहीं है और अगर हम बात करें पिछले एक साल की तो 19 का एवरेज है और एक बार 50 से ऊपर का स्कोर किया है, जो कि पहले बैटिंग करते हुए इन्होंने बनाया था। कमजोरियों की बात करें तो दोस्तों आपको देखने मिलेगा कि ऑर्थोडॉक्स के सामने है 9 का एवरेज, एक बार फिर से आपको नाम देखने मिलता है मार्क what का, और इसके अलावा राइट आर्म मीडियम के सामने इनका 16 का एवरेज है। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं जॉर्ज स्क्रीमशॉ, जैक चैपल और इसके अलावा जमान खान, ये तीन गेंदबाज आपको मिलते हैं। अब चूंकि जिस नंबर पर ये बैटिंग करते हैं वहां पे आपको जॉर्ज स्क्रीमशॉ के मिलने के चांसेस ज्यादा है, क्योंकि जमान खान पावर प्ले और डेथ में आते हैं और जैक चैपल भी दोस्तों लगभग लगभग पावर प्ले और आपको लास्ट के ओवर्स में देखने मिलेंगे। ये आपको मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। इसके बाद नंबर चार पर आपको मिलते हैं कॉलिन एकरमैन, जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेंगे, right hand batting plus off break गेंदबाजी करते हैं। अब यहां पे आप देखें तो विकेट तो इन्हें मिला नहीं है, बैटिंग परफॉर्मेंस देखें तो 24 का एवरेज है और पिछले एक साल के अंदर भी दोस्तों इनका 24 का ही एवरेज है, लेकिन तीन बार 50 किया है। अब इन तीन 50 में खास बात यह है कि जो तीनों 50 हैं वो पहले बैटिंग करते हुए थे और पहले बैटिंग करते हुए ही इनका एवरेज लगभग 32 का भी है और सेकंड बैटिंग करते हुए इनका एवरेज है 9 का। तो सीधी सी बात है कि अगर पहले बैटिंग कर रहे हैं तो टीम में रखकर आप कैप्टन वाइस कैप्टन का रिस्क उठा सकते हो ग्रैंड लीग में। स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन फिक्स होंगे जो मैं आपको आगे बता दूंगा। अब गेंदबाजी में देखिएगा दोस्तों, छह पारी में पांच विकेट निकाले हैं डर्बीशायर के सामने और पिछले एक साल में नौ पारी में भी पांच विकेट निकाले हैं। अब आपको देखने लायक बात पता है क्या दोस्तों, वो ये कि इन्होंने 19 पारी में बैटिंग की है और गेंदबाजी की है सिर्फ 9 पारियों में, मतलब बार बार गेंदबाजी नहीं करते हैं, बहुत इक्का दुक्का मैचेस में आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आते हैं। इसके बाद अगर हम इनकी कमजोरियों की बात कर लें दोस्तों, कमजोरी में ये लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने 10 का एवरेज है इनका और लुइस रीस आपको मिलते हैं एक बार फिर से। हालांकि दोस्तों ये भी रेगुलर गेंदबाज नहीं है, पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं। इसके बाद दोस्तों वियान है जिन्होंने बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों बढ़िया की हैं। सत्रह पारी में 20 का एवरेज है और 15 पारी में 14 विकेट निकाले। ऑलमोस्ट एक विकेट आपको इनसे देखने मिल जाता है। पहले गेंदबाजी करते हैं तो चार विकेट, सेकंड गेंदबाजी करते हैं तो 10 विकेट है। अब इनकी कमजोरियों की लिस्ट थोड़ी सी लंबी है, लेकिन फायदा यह है कि अधिकतर गेंदबाज आपको यहां पर नहीं मिलेंगे। आपको मिलते हैं सिर्फ एक लेफ्ट आर्म मीडियम जो कि इस टीम के पास में है लुइस रीस के तौर पे, बाकी ना ही इस टीम के पास में फास्ट बॉलर है, ना ही आपको यहाँ पर ऑफ ब्रेक गेंदबाज देखने मिलते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगला नाम है एरोन लिली का, जिन्होंने छह सत्रह पाँच का स्कोर किया है। हालांकि इस मैदान पर ऑलरेडी दो पचास कर चुके हैं, लेकिन रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास देखने नहीं मिला। डर्बीशायर के सामने 16 का एवरेज है, 67 का हाईएस्ट है और एक पचास है, और पिछले एक साल में 21 का एवरेज और दो बार ये 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। दोनों पारियों में एक एक बार 50 किया है। अब कमजोरियों की बात करें तो एक बार फिर से आपको चौथी बार मार्क वॉट का नाम नजर आएगा, क्योंकि ऑर्थोडॉक्स से एक और बल्लेबाज यहाँ पे परेशान होता हुआ दिख रहा है। इसके अलावा लेग ब्रेक के सामने 19 का एवरेज है। अब चूंकि दोस्तों नाम मार्क वॉट का चार बार आ चुका है, लेकिन ऐसा तो है नहीं कि पूरे 20 ओवर वो अकेले करेंगे, तो हो सकता है कि इनके सामने गेंदबाजी करने का मौका ना मिल पाए। लेकिन अगर हम चाहें तो फिर भी जीएल के अंदर मार्क वॉट को अपनी कुछ ज्यादा टीमों में रखने का रिस्क उठा सकते हैं, क्योंकि अगर उनको चार मौके मिल रहे हैं तो चार में से एक या दो विकेट भी निकालते हैं तो ड्रीम टीम में जगह बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और आप देखेंगे मार्क वॉट यहाँ पे हमने टीम में दिखाए, और इसके बाद मैटी मैकरनैन है जो कि आपको लेग ब्रेक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पे हैरी जो कि टीम के विकेट कीपर हैं। हालांकि दोस्तों बैटिंग डाउन सातवें या आठवें नंबर पर मिलता है और टी ट्वेंटी क्रिकेट में दोस्तों ये तीन बार पचास से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। चूंकि डर्बीशायर के सामने सिर्फ दस का एवरेज है। अब दोस्तों पहले बैटिंग करते हुए ही इन्होंने तीन पचास किए, क्योंकि जिस नंबर पर ये बैटिंग करते हैं वहां पर बैटिंग आपको ज्यादातर तभी देखने मिलेगी जब पहले बैटिंग कर रही होगी टीम। इसके बाद अब दोस्तों यहां से अगला नाम है रेयान अहमद, दो पारी एक विकेट डर्बीशायर के सामने है। पिछले एक साल के अंदर 28 पारी में 30 विकेट है, तो ऑलमोस्ट सिर्फ दो ही विकेट आपको ज्यादा देखने मिले हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए 14 में 12, दूसरी में 14 में 18 है। अब चूंकि इस विकेट से हम उम्मीद कर रहे हैं कि थोड़ा सा टर्न देखने मिल सकता है, मतलब थोड़ी सी मदद स्पिन को मिल सकती है, तो ऐसे में ज्यादा नहीं तो एक विकेट की एक्सपेक्टेशंस हम रख सकते हैं। इसके बाद कॉलिन पार्किंसन है जो कि ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करते हैं। दोस्तों पांच विकेट ये निकाल चुके हैं अपनी पिछली तीन पारियों के अंदर। डर्बीशायर के सामने भी बढ़िया रिकॉर्ड है और अगर आप देखोगे यहाँ पिछले एक साल के अंदर तो वहां पर भी आपको बढ़िया रिकॉर्ड नजर आएगा। पहले जब गेंदबाजी करते हैं तो पांच में छह विकेट हैं। स्पेशली अच्छी गेंदबाजी मिलती है जब सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करते हैं और टीम कम से कम 170 का आंकड़ा बना दे तब, मतलब जब ये टीम पहले बैटिंग कर रही हो 170 रन बना दे तब आपको इनसे अच्छे विकेट देखने मिल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों नसीम शाह है, पाकिस्तान के तेज गेंदबाज, 28 में 35 विकेट इनके पास हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए इन्होंने निकाले हैं 21 विकेट, तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए 14 विकेट है। पहले गेंदबाजी करते हुए ये ज्यादा बढ़िया गेंदबाजी कर लेते हैं। और इसके बाद दोस्तों विल डेविस है, जिन्होंने डर्बीशायर के सामने विकेट नहीं निकाले और 25 पारी में 19 विकेट इनके खाते में दर्ज है। पहले में 6 में 6, दूसरी में 19 में 13 विकेट इनके खाते में दर्ज है।
अब दोस्तों यहां से हम बात कर लेते हैं दूसरी टीम के बारे में। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों यहां तक की सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। और दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने Real11 एप्लीकेशन पे साइन अप नहीं किया है तो Real11 एप्लीकेशन जहां पर आपको बहुत कम एंट्री फीस मिलती है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप इजीली विन करेंगे और इंस्टेंट विड्रॉल बिल्कुल फ्री है। और साथ ही साथ दोस्तों टीडीएस भी सबसे कम यहाँ पे कटता है, तो आप जाके जरूर ट्राई करिएगा। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों डर्बीशायर के बारे में। डर्बीशायर दोस्तों यहाँ पे पहला नाम है लुइस रीस का, जिन्होंने छह पारी में महज 110 रन किए हैं और एक बार 50 से ऊपर का स्कोर है। फिर आपको नाम मिलता है वियान मैटसन का, जिन्होंने आठ पारी में 121 किया है। लुइस डिप्लॉय ने तीन में सड़सठ किया है, अनुज डाल ने दो में उनतालीस और इसके बाद ब्रूक गस्ट ने दो में तीन रन बनाए। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो इस टीम का वेन्यू रिकॉर्ड उतना बढ़िया नहीं है। अब गेंदबाजी की अगर बात करें तो लुइस रीस ने निकाले हैं चार विकेट, मैटी मैकनेन ने निकाले हैं दो विकेट, जैक चैपल के खाते में नौ विकेट है, मार्क वॉर्ड ने एक और जॉर्ज स्क्रीमशॉ ने भी एक विकेट यहां पे निकाला हुआ है। अब दोस्तों पूरी टीम का रिकॉर्ड आपको दिखाता हूं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों, मेहनत लगती है इन सब चीज़ों में, ऐसा नहीं कि उठा के मैंने आपको कुछ भी बता दे रहा हूँ, ये सारे रिकॉर्ड निकालने पड़ते हैं। तो आप ज़रा देखिएगा, लुइस रीस के बारे में चर्चा करते हैं तो इन्होंने 19 प्लस दो विकेट, तिरपन यहाँ किया, 23 प्लस जीरो यहाँ किया। आप इनका गेंदबाजी परफॉर्मेंस देखना, इसने Leicestershire के सामने 10 पारी में बैटिंग से 17 के एवरेज को मेंटेन करते हुए एक पचास किया है और पिछले एक साल के अंदर दो पचास किए, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों पारियों में एक एक पचास है। अब आपको देखने वाली बात क्या है कि दोस्तों बैटिंग तो इतनी पारियों में कर ली, गेंदबाजी सिर्फ चार पारी में की है और यहाँ पे पांच पारी में, तो गेंदबाजी आपको बार बार करते हुए नजर नहीं आते। चूंकि हमने इस खिलाड़ी का नाम कम से कम तीन बार देखा था जब हम पीछे वीकनेस देख रहे थे, तो आप इन पर जीएल में कैप्टन का रिस्क उठा सकते हैं, कैप्टन आप इन्हें जीएल के अंदर बना सकते हैं। ऑर्थोडॉक्स के सामने इनका आठ का एवरेज होता है, तो इस टीम के पास में मिलते हैं कॉलिन पार्किंसन जो कि ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करते हैं। इसके बाद हैदर अली, पाकिस्तान के प्लेयर, जब पाकिस्तान में खेलने का मौका नहीं मिलता तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि परफॉर्मेंस क्या है। 16 का तो एवरेज है इनका पिछले एक साल में, हालांकि इनमें से अधिकतर मैचेस पाकिस्तान के हैं, यहाँ पर कम ही मैचेस खेले। अब जो तीन मैचेस खेले उसमें स्कोर किया है 12 का टोटल और पहले बैटिंग करते हुए एक पचास है। तो इनको हम सिर्फ जीएल में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि तीन मैचेस बहुत गंदे हैं, तो हाल फिलहाल की स्थिति में स्मॉल लीग में तो जगह नहीं दे पाऊंगा। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने पांच का एवरेज है, ऑर्थोडॉक्स के सामने बारह का और राइट आर्म मीडियम के सामने चौदह का एवरेज है। और ये तीनों गेंदबाज आपको यहाँ पे मिलते हैं, कॉलिन पार्किंसन ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, यहाँ पे Wiaan Mulder right arm medium और Will Davis ये भी राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी करते हुए आपको दिख जाएंगे। इसके बाद नंबर तीन पर आपको मिलते हैं वैन मैटसन, जिन्होंने पिछले तीनों मैचेस में पचास किया। अब वैसे तो दोस्तों एक फ्लॉप आना चाहिए, जब आपके खाते में तीन पचास जोड़ चुके हैं तो एक फ्लॉप आना चाहिए, तो वो वही एक माइनस पॉइंट में मान सकता हूं, बाकी तो बैटिंग अच्छी कर रहे हैं। 20 का एवरेज है इस टीम के सामने, 50 नहीं किया है, 49 हाईएस्ट स्कोर है और पिछले एक साल के अंदर 36 का एवरेज है और 7.50 और एक शतक लगा चुके हैं। पहले बैटिंग करते हुए 4.50, सेकंड बैटिंग करते हुए 3.50 है, कोई भी कमजोरी नहीं है। तो ये खिलाड़ी ऑलमोस्ट आपकी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का काम कर सकता है। अब आपको करना क्या है, सेफ खेलते हो तो कैप्टन बना देना, लेकिन अगर आप ये देख रहे हो कि भैया 3.50 आ चुके हैं तो एक आधे फ्लॉप तो आना चाहिए, तो वाइस कैप्टन बना देना, तो जिससे आप दूसरों से थोड़ा सा डिफरेंशियल काम कर लोगे। इसके बाद दोस्तों ल्यूइस डिप्लॉय है, इन्होंने अभी तक उतना कुछ खास किया नहीं। Leicestershire के सामने 19 का एवरेज है और पिछले एक साल में 36 का एवरेज है। 4.50 किए हैं जिनमें से 3 पहले बैटिंग करते हुए आए हैं। कमजोरी चाइना मैन और लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग है और ये दोनों तरह के गेंदबाज आपको इस टीम में नहीं मिलते हैं, मतलब इनके पास में चांस है कि ये आपको बढ़िया स्कोर करके दे जाए। इसके बाद अगला जो नाम है दोस्तों वो अनुज का है, जिन्होंने अभी तक देखा जाए तो 32 रन बनाए हैं। Leicestershire के सामने 19 का एवरेज है, हाईएस्ट सिर्फ 25 का है, तो अभी की स्थिति में टीम में जगह नहीं दे पाऊंगा मैं इन्हें। राइट आर्म मीडियम के सामने इनका एवरेज होता है 13 का और लेग ब्रेक के सामने एवरेज होता है 11 का। Will Davis और व्यान मुल्दर और रियान अहमद, ये तीन गेंदबाज जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। इसके बाद अगला जो नाम है दोस्तों यहाँ पे ब्रूक गस्ट जो कि विकेट कीपर है। अब विकेट कीपर में आपके पास यही बढ़िया चॉइस है, क्योंकि दोस्तों यहाँ से वैसे बैटिंग आने के चांस मुश्किल हैं क्योंकि टॉप ऑर्डर बढ़िया है, लेकिन फिर भी यहीं पे यही एक प्लेयर है जो बढ़िया ऑप्शन है आपके पास में। Leicestershire के सामने 29 का हाईएस्ट है, पिछले दो सालों में 21 से लेकर 23 तक 22 का एवरेज और एक 50 किया है जो कि सेकंड बैटिंग करते हुए बनाया था। ऑफ ब्रेक इन्हें परेशान करता है जिसके सामने इनका 12 का एवरेज है और कॉलिन एकरमैन है जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों आते हैं मैटी मैकरनन पे, जिन्होंने पिछले तीनों मैचेस में विकेट नहीं निकाले। Leicestershire के सामने 2 विकेट है और वैसे देखोगे तो 28 में 23 विकेट है, तो ऑलमोस्ट टी ट्वेंटी क्रिकेट का रिकॉर्ड भी इनका एवरेज ही है। और दोनों पारियों में हालांकि इनका 3 विकेट हाईएस्ट है, मतलब जब विकेट मिले हैं तो 3 विकेट तक पहुंचे हैं। इसके बाद दोस्तों जैक चैपल, ये 3 मैचेस में 2 बार अच्छे विकेट निकाल चुके हैं। Leicestershire के सामने 1 विकेट है, 25 में 30 आपको यहां नजर आ रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि बढ़िया गेंदबाजी कर लेते हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए 15, सेकंड गेंदबाजी करते हुए भी 15 में 15 है, मतलब जब पहले गेंदबाजी कर रहे हैं तो ज्यादा बेनिफिट है क्योंकि डेथ ओवर तक गेंदबाजी करने जाते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मार्क what है जो 3-0 तो ऑलरेडी लग चुकी हैं, 19 में 13 यहाँ पर है, मतलब रिकॉर्ड तो बड़ा गंदा है। बस चीज इतनी सी है जो मैंने आपको पीछे बताई थी कि हमने 4 बार नाम देखा है, अगर आज वो 4 में से 2 विकेट या 1 विकेट भी आता है तो ड्रीम टीम में जगह बन सकती है। तो आप इन्हें जीएल में कुछ ज़्यादा टीमों में उठाने का रिस्क ले सकते हो। बाकी रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, पहले गेंदबाजी करते हुए 9 विकेट, सेकंड गेंदबाजी करते हुए 4 विकेट है।
जॉर्ज स्क्रीमशो, इनका रिकॉर्ड भी बढ़िया है, 22 में 31 विकेट है, 3 में 5 विकेट इस टीम के सामने है और रिसेंट फॉर्म भी बढ़िया है। तो ये खिलाड़ी तो आपकी टीम में आ ही जाएगा। पहले गेंदबाजी करते हुए 13 में 21 है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए 9 में 10 विकेट है। इसके बाद अंत में है दोस्तों जमान खान, जिन्होंने तीनों मैचेस में विकेट निकाले हैं, 34 में 42 विकेट इनके पास में है। अब सबसे बड़ा बेनिफिट मिलता है कि डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं। अब डेथ ओवर में डाल रहे हैं 2 ओवर, तो सीधी सी बात है कि दोस्तों उसका बेनिफिट तो मिलना ही है। तो ये इस वजह से आपकी टीम में जगह बना लेंगे। अब टीम कॉम्बिनेशन और कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चॉइस के बारे में चर्चा कर लेते हैं। अगर आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा है तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को पसंद आया होगा। तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। अब यहाँ पे देखें, पहला ऑप्शन वैन मैटसन, लुइस रीस और वियान मुल्दर, ये तीन बढ़िया चॉइसेस हैं स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। अब अगर मैटसन की बात करें तो 3.50 लगा चुके हैं, आप चाहो तो इन्हें वाइस कैप्टन कर लेना, कैप्टन आप इन्हें बना लेना। हाल फिलहाल में तो मैंने मैटसन को ही कैप्टन दिया है। और जीएल में बात करें तो मार्क वॉट, और इसके बाद स्क्रीमशॉ और लुइस डिप्लॉय, जिन्हें हम ट्राई कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के तौर पे। अब दो कॉम्बिनेशन है, एक है दोस्तों न्यू पैटर्न के साथ में, एक है ओल्ड पैटर्न के साथ में। तो न्यू पैटर्न के साथ में अगर हम बात करते हैं तो ब्रूक गस्ट टीम में लिए है, ड्यूप्लॉय है, इसके बाद वेल्च को टीम में रखा है, एकरमैन कप्तान मैंने मैटसन, वाइस कैप्टन रीस और मुल्दार टीम में है। इसके बाद मार्क what, Parkinson, स्क्रीमशॉ और जमान खान को हमने टीम में जगह दी है। और यहाँ पे जो हमने ओल्ड पैटर्न के साथ में टीम बनाई है, सब कुछ सेम है, बस यहाँ पे आर पटेल, ऋषि पटेल को ऐड किया है और यहाँ से जमान खान को मैंने हटाया है। आप मार्क what की जगह पे जमान खान ले लीजिएगा। हालांकि दोस्तों ये तो मैंने रिस्क के तौर पे बता दिया क्योंकि यहाँ पे मुझे आपको दिखाना था, बाकी आप चाहो तो जमान खान को रख सकते हो क्योंकि दोस्तों उसने विकेट निकाले हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। आने वाली वीडियोज़ में आप लोगों से मेरी एक बार फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।